थारा दिन पूर्व भिटारा ब्लॉक परिसर से चोरी गए दस सोलर पैनलों का मामला पैनल चोरों को अब तक पता नहीं लगा पाई चौकी पुलिस हवा में चल रही है तीर हुसेन गंस्थाना शेत्र के भिटारा ब्लॉक परिसर में लगे सोलर पैनलों को चोरी हुए करीब 18 दिन बीच जाने के बाद भी ओम घाट भिटारा चौकी पुलिस चोरों का अब तक पता नहीं लगा पाई चौकी पुलिस पैनल चोरों को खोजने के नाम पर हवा में तीर चला रही है मालूम हो कि भिटारा ब्लॉक में सरकारी कारे बाधितना हो इस उद्देश से सोलर पावर सिस्टम को लगाया गया था जिसमें ब्लॉक परिसर की छट पर काफी संख्या में पैनल लगाये थे जिसको अठारा दिन पूर्व अग्यात चोरों ने दीवार को फान कर अंदर पहुँचे और छट पर चड़कर खरीब धाई सो वाट के दस पैनलों को बड़े ही चतुराई से खोल के गए अगले दिन जब ब्लॉक कर्मचारी ब्लॉक पहुँचे तो देखा चट पर लगे दस पैनल गायब थे जिस पर खंड विकास अधिकारी ने हुसैन गंज थाने में अग्यात चोरों की विरुध मुकदमा दर्ज कराया था चोरी गए दस पैनलों की कीमत 1.5 लाख रुपे बताई जा रही है आशर की बात ये है कि अस्थानिय पुलिस की रात्री गस्थ होने की बावजूद भी इतनी बड़ी संख्या में सोलर पैनल चोरी हो गए 18 दिन बीत जाने के बाद भी ओम घाट भिटारा चौकी पुलिस पैनल चोरों को अब तक पता नहीं लगा सकी उधर चोरी गए दस पैनलों के संबन्ध में जब ओम घाट भिटारा चौकी इंचार्ज रमा कांत गिरी से दो बार बात की गई तो उन्होंने कहा हमारे पास अभी समय नहीं है भिटारा बीडियो से बात कर लो कहते हुए पल्ला जाड लिया फतेपुर से हमारे जिला सम्वादाता अनिल कुमार की येरपोर्ट